Hello students, this is Sanju Thakur. Now welcome to Target Focus, one step towards success, best learning platform YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो जो भी आज हमारे साथ नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी तक सबसे पहले पहुंच सके। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस कर रहे हैं सिक्स सेशन पाँच हज़ार प्लस प्रश्नों के संग्रह का, जो आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी रहेगा। तो जिस किसी को भी सेशन का pdf format चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल उसको फॉलो कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। तो कंटिन्यू कर लेते हैं आज के सेशन को। तो आज का पहला क्वेश्चन है, नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? तो नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किया जाता है यूरेनियम तत्वों का उपयोग। तो अगला क्वेश्चन है, रेशम उत्पन्न करने वाला जीव कौन सा है? तो रेशम उत्पन्न करने वाला जीव होता है बॉम्बिक्स मोराई। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? तो ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पांडुलिपि मिशन कब प्रारंभ किया गया? तो राष्ट्रीय पांडुलिपि मिशन प्रारंभ हुआ था 2 फरवरी 2003 को। अगला क्वेश्चन है, ब्लैक हिल्स, ब्लू पर्वत और ग्रीन पर्वत नामक पहाड़ियाँ किस देश में स्थित है? तो ब्लैक हिल, ब्लू पर्वत और ग्रीन पर्वत नामक पहाड़ियाँ स्थित है यूएसए में, यानी यूनाइटेड स्टेट अमेरिका। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2019 का क्रिकेट वर्ल्ड कप कहाँ खेला गया था? तो वर्ष 2019 का क्रिकेट वर्ल्ड कप खेला गया था इंग्लैंड में। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या वृद्धि रोकने हेतु देवी रूपक योजना किस राज्य में चलाई जा रही है? तो जनसंख्या वृद्धि को रोकने के लिए जो देवी रूपक योजना ये चलाई गई है हरियाणा द्वारा। अगला क्वेश्चन है, मौर्योत्तर युग में जैन धर्म का प्रसिद्ध केंद्र कहाँ था? तो मौर्योत्तर युग में जैन धर्म का प्रसिद्ध केंद्र था मथुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैंगिंग गार्डन कहाँ स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा जाता है हैंगिंग गार्डन कहाँ स्थित है, तो यह है बेबीलोन में। और जो बेबीलोन है यह है वर्ल्ड हेरिटेज साइट यूनेस्को द्वारा प्रमाणित। और जो बेबीलोन है ये कौन सी कंट्री में है? इराक में। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के किस भाग पर जी का मान अधिकतम होता है? तो जी का मान अधिकतम होता है पोल्स पे, यानी ध्रुवों पर, और मिनिमम होता है यानी कम होता है कहाँ पर? ये होता है इक्वेटर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है अनुच्छेद 163 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो हैवी वाटर का जो है रासायनिक सूत्र होता है D two O. Next question है, प्रथम जैन सभा कहाँ आयोजित की गई? तो प्रथम जैन सभा आयोजित हुई थी पाटलिपुत्र में। तो अगला क्वेश्चन है, ऑस्कर पुरस्कार से सम्मानित फिल्म एलिजाबेथ के निर्देशक कौन है? तो वेरी इंपॉर्टेंट, एलिजाबेथ के निर्देशक कौन है? तो यह है शेखर कपूर। तो अगला क्वेश्चन है, कवक की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो कवक की कोशिका भित्ति बनी होती है काइटिन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय शेयर बाजार का मुख्यालय कहाँ है? तो भारतीय राष्ट्रीय शेयर बाजार का मुख्यालय है मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विषय अर्थशास्त्र में वर्णित है? तो कौन सा विषय है भाई अर्थशास्त्र से वर्णित? तो यह है राजनीति। अगला क्वेश्चन है, फिल्म मदर इंडिया में नरगिस के पति की भूमिका किसने अदा की थी? तो जो मदर इंडिया फिल्म थी उसमें जो है नरगिस के पति की भूमिका अदा की थी राजकुमार ने। तो अगला क्वेश्चन है, हैजा किस कीट से फैलता है? तो हैजा फैलता है घरेलू मक्खी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य सरकार का वास्तविक प्रधान कौन होता है? तो राज्य सरकार का वास्तविक प्रधान होता है मुख्यमंत्री।
तो अगला क्वेश्चन है, शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो शेरशाह का मकबरा स्थित है सासाराम में। और जो सासाराम है ये कौन से स्टेट में है भाई? ये है बिहार स्टेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? तो सिख धर्म के संस्थापक थे गुरु नानक देव। तो अगला क्वेश्चन है, किस फिल्म निर्माता ने 1917 में हिंदुस्तान फिल्म कंपनी की स्थापना की थी? तो हिंदुस्तान फिल्म कंपनी की स्थापना हुई थी 1917 में और ये की थी दादा साहब फाल्के ने। तो अगला क्वेश्चन है, किस महासागर में द्वीपों की संख्या सर्वाधिक है? तो सबसे अधिक द्वीपों की संख्या है प्रशांत महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य काल में नगर का अध्यक्ष क्या कहलाता था? तो नगर का अध्यक्ष कहलाता था नायक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बाजार को अर्थव्यवस्था का बैरोमीटर कहा जाता है? तो किस बाजार को बोलते हैं भाई अर्थव्यवस्था का बैरोमीटर? तो ये बोलते हैं शेयर बाजार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या में बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? तो अयोध्या में बाबरी मस्जिद का निर्माण करवाया था मीर बाकी ने। तो अगला क्वेश्चन है, स्वर्ण कलम पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो स्वर्ण कलम पुरस्कार दिया जाता है सिनेमा के क्षेत्र में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के किस भाग पर जी का मान न्यूनतम होता है? तो जी का मान न्यूनतम होता है भूमध्य रेखा पे यानी इक्वेटर पे, और मैक्सिमम कहाँ पर होता है? पोल्स पे। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठक में राज्य का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो राज्य का प्रतिनिधित्व करता है राष्ट्रीय विकास परिषद में मुख्यमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीसा का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क से किया जाता है? तो सीसे का निष्कर्षण किया जाता है गैलेना से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूंनामा किसकी रचना है? तो किसकी रचना भाई हुमायूंनामा? यह है गुलबदन बेगम की रचना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द चाइना पैसेज के लेखक कौन है? द चाइना पैसेज के लेखक है जे के गालब्रेथ। तो अगला क्वेश्चन है, महासागरीय ज्वार संबंधी अप्रगामी तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो अप्रगामी तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किया था एरी ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र के कितने प्रतिशत भाग पर मैंग्रोव वनस्पति है? तो कुल भौगोलिक क्षेत्र जितना है भारत का, तो उसमें कितने प्रतिशत भाग पर मैंग्रोव वनस्पति लगी है? तो ये है लगी zero point one four percent भाग पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने देश की मुद्रा का विदेशी मुद्राओं की तुलना में अधिक मूल्य प्रदान करना क्या कहलाता है? अपने देश की मुद्रा का विदेशी मुद्राओं की तुलना में जो है अधिक मूल्य प्रदान करना ये क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है अधिमूल्यन यानी ओवर वैल्यूएशन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैरी पॉटर सीरीज की लेखिका कौन है? वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा जाता है हैरी पॉटर सीरीज की लेखिका, तो ये है जे के रालिंग, ये कहाँ से है? ब्रिटेन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार का सबसे जहरीला सांप कौन सा है? तो संसार का सबसे जहरीला सांप है हाइड्रोफिश यानी समुद्री सांप। तो अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री अपना त्यागपत्र किसे देता है? तो मुख्यमंत्री अपना त्यागपत्र देता है राज्यपाल को। तो अगला क्वेश्चन है, कौन सा वायसराय साहित्य के क्षेत्र में ओवन मेरिडिथ के नाम से जाना जाता है? तो ओवन मेरिडिथ के नाम से कौन जाना जाता है? तो ये जाना जाता है लॉर्ड लिटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीतांजलि की रचना किसने की थी? तो गीतांजलि की रचना की है रविंद्रनाथ टैगोर ने। तो अगला क्वेश्चन है, बरमूडा त्रिकोण किस महासागर में स्थित है? तो बरमूडा त्रिकोण कहाँ पर है? अटलांटिक महासागर में।
तो अगला क्वेश्चन है, धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ हुई? तो धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत सबसे पहले कहाँ पर हुई थी? इंग्लैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वायसराय ने सिविल परीक्षाओं में प्रवेश की अधिकतम उम्र सीमा 21 वर्ष से घटाकर 19 वर्ष कर दी थी? तो ये की थी लॉर्ड रिपन ने। अगला क्वेश्चन है, कामायनी किसकी रचना है? तो कामायनी किसकी रचना है? यह है जयशंकर प्रसाद की। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक स्थायी तत्व कौन सा है? तो सर्वाधिक स्थायी तत्व होता है सीसा। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज किस सूची में है? तो पंचायती राज आता है किस सूची में? राज्य सूची में। तो ध्यान दीजिएगा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में थ्री टाइप की लिस्ट होती है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। तो एट प्रेजेंट यूनियन लिस्ट में कितने सब्जेक्ट है? हंड्रेड। और स्टेट लिस्ट में है सिक्सटी वन सब्जेक्ट्स और कंकरेंट लिस्ट में है फोर्टी सेवन सब्जेक्ट्स। तो अगला क्वेश्चन है, बुद्ध की मृत्यु की घटना को क्या कहा गया है? तो बुद्ध की मृत्यु की घटना को कहा गया है महापरिनिर्वाण। तो अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है बेसबॉल। तो आज का लास्ट क्वेश्चन है, एशिया महाद्वीप के सबसे उत्तरी भाग में कौन सी वनस्पति पाई जाती है? तो एशिया महाद्वीप के सबसे उत्तरी भाग में पाई जाती है टुंड्रा वनस्पति। तो आज के सेशन में इतना ही करते हैं। I hope so आप सभी को आज का सेशन पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए Target Focus यूट्यूब चैनल को और बने रहिए हमारे साथ, यानी Target Focus यूट्यूब चैनल की टीम के साथ।